जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, 5 जुलाई 2020 को साल का तीसरा चंद्र ग्रहण गुरु पूर्णिमा के दिन लगने जा रहा है, जो कि यह अद्भुत संयोग है। इससे पहले 5 जून को चंद्र ग्रहण और 21 जून को सूर्य ग्रहण लगा था। 5 जुलाई को रविवार के दिन लगने वाला चंद्र ग्रहण धनु राशि में लग रहा है। इस ग्रहण का सबसे अधिक प्रभाव भी धनु राशि पर ही देखा जाएगा। इस राशि के जातकों को ग्रहण के कारण मानसिक तनाव, सेहत से जुड़ी कोई समस्या हो सकती है। ग्रहण के अशुभ प्रभाव से बचने के लिए भगवान शिव की पूजा करें और सोमवार का व्रत जरूर रखें। ज्योतिष के मुताबिक एक माह में दो या उससे अधिक ग्रहण लगना शुभ नहीं माना जाता है। 5 जुलाई का चंद्र ग्रहण देश विदेश में विवाद एवं क्षति का कारण बन सकती है। दोस्तों, आगे मैं बताऊंगी इस वीडियो में कि 5 जुलाई का चंद्र ग्रहण का सही टाइम क्या है, इस चंद्रग्रहण का सूतक किन देशों में लगेगा और यह ग्रहण कहां-कहां दिखाई देगा, इस ग्रहण का प्रभाव कैसा होगा, खासकर गर्भवती महिला पर। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर ले, ताकि मैं इसी तरह के ग्रहण से रिलेटेड वीडियो लेकर आती रहूँ। चंद्र ग्रहण एक खगोलीय घटना है जब चंद्रमा पृथ्वी के ठीक पीछे उसकी प्रछाया में आ जाता है। ऐसा तभी होता है जब सूर्य, पृथ्वी और चंद्रमा इस क्रम में लगभग एक सीधी रेखा में स्थित रहे। तो वही उपछाया चंद्रग्रहण तब लगता है जब पृथ्वी की परिक्रमा करने के दौरान चंद्रमा पेनुम्ब्रा से होकर गुजरता है। 5 जुलाई को लगने वाला चंद्रग्रहण उपछाया चंद्रग्रहण होगा, जिसमें चंद्रमा का कोई भी भाग कटा हुआ नहीं दिखेगा। चंद्रमा गोल दिखेगा, बस चंद्रमा केवल धुंधला दिखेगा और चंद्रमा में सिर्फ एक छाया दिखेगी, जिसको उपछाया चंद्रग्रहण बोलते हैं। और उपछाया चंद्रग्रहण का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है क्योंकि यह ग्रहण की संज्ञा में नहीं आता है। 5 जुलाई को लगने वाला चंद्र ग्रहण दक्षिण एशिया के कुछ स्थानों, अमेरिका, यूरोप और ऑस्ट्रेलिया में देखा जा सकेगा। यह चंद्र ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा, इसलिए इसका सूतक मान्य नहीं होगा, क्योंकि उपछाया चंद्र ग्रहण का सूतक काल मान्य नहीं होता है। इसलिए पूजा पाठ और मंदिर के कपाट भी खुले रहेंगे। और मंदिर के कपाट खुले रहेंगे तो आप गुरु पूर्णिमा की पूजा आसानी से कर सकेंगे। दोस्तों, अब मैं आपको 5 जुलाई का चंद्र ग्रहण का एग्जैक्ट टाइम बता देती हूँ। तो उपछाया से पहला स्पर्श सुबह आठ बज के अड़तीस मिनट पे होगा, परमग्रास नौ बज के उनसठ मिनट पे होगा सुबह, और उपछाया से अंतिम स्पर्श ग्यारह बज के इक्कीस मिनट पे सुबह होगा। और ग्रहण की टोटल अवधि दो घंटे तैंतालीस मिनट चौबीस सेकेंड की होगी। प्रेग्नेंट महिला को मैं बता दूं कि यह चंद्रग्रहण कमज़ोर है, यह ग्रहण की संज्ञा में नहीं आता है, लेकिन फिर भी एक महीने के अंदर 3 ग्रहण लगना शुभ नहीं माना जाता है, इसलिए आप अपना ध्यान जरूर रखें। अगर हो सके तो ग्रहण के नियमों का पालन जरूर करें, जिससे आप अपने और गर्भ में पल रहे शिशु का ख्याल रखें। आशा करती हूँ कि आज का मेरा यह वीडियो आपको बहुत बहुत पसंद आया होगा। तो आप मेरे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।